हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to 1dayexamtarget। चलिए देख लेते हैं आज के अपने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे computer के 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो डिफरेंट एग्जाम में पूछे गए हैं। इसे हम फास्ट रिवीजन के तौर पे देखेंगे बिना टाइम वेस्ट किए हुए। तो चलिए देख लेते हैं। फ्रेंड्स, computer के ये क्वेश्चन इजी से मॉडरेट और कुछ टफ लेवल के हैं और ये डिफरेंट एग्जाम में पूछे गए हैं। कोई भी क्वेश्चन अपने मन से इंक्लूड नहीं किया गया। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। चलिए देखते हैं, हमारा पहला क्वेश्चन है, computer के जनक कौन है? सभी को पता होगा, चार्ल्स बैबेज। दूसरा हमारा क्वेश्चन है, चार्ल्स बैबेज ने कौन सी मशीन बनाई थी? Difference engine. 1822 में चार्ल्स बैबेज ने डिफरेंस इंजन का आविष्कार किया था और वर्ष 1837 में वेस्लेसिक इंजन का आविष्कार किया। कहा जाता है कि तभी से आधुनिक computer युग की शुरुआत हुई थी, इसीलिए चार्ल्स बैबेज को computer का जनक भी कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कंप्यूटरों के लिए आईसी चिप्स प्रायः किस पदार्थ की बनी होती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिलिकॉन की। नेक्स्ट है, computer में आईसी का क्या अर्थ होता है? आईसी का क्या अर्थ होता है? एकीकृत परिपथ, इंटीग्रेटेड सर्किट। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पहला संक्रियात्मक इलेक्ट्रॉनिक अंकीय computer है ENIAC, E N I A C, electronic numerical integrator and calculator. पहला व्यवहारिक प्रयोग वाला इलेक्ट्रॉनिक computer था। इसमें वाल्व वैक्यूम ट्यूब्स का प्रयोग किया गया था। इसका आविष्कार 1946 में जेपी एकर्ट एवं जॉन माशली ने किया था। सिद्धांत, ये इसके लिए जो सिद्धांत एम ट्यूरिंग द्वारा दिए गए थे। नेक्स्ट है, पहले इलेक्ट्रॉनिक अंकीय computer में किसका प्रयोग किया गया था? अभी हमने आपको बताया था, वाल्व का, वैक्यूम ट्यूब्स का। ठीक, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 7। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे। एक बाइट बनता है 8 बिट से। क्वेश्चन नंबर 8, एक किलो बाइट में कितने बाइट होते हैं? 1024 बाइट। ठीक है, नेक्स्ट है एक मेगाबाइट, यहाँ पे मेगाबाइट लिखा है, एक मेगाबाइट में कितने किलोबाइट होते हैं? एक मेगाबाइट में 1024 किलोबाइट होते हैं। नेक्स्ट है, एक गीगाबाइट में कितने बाइट होते हैं? एक गीगाबाइट में 10 के घाते 9 बाइट्स होते हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीसी का क्या अर्थ होता है? Personal computer. नेक्स्ट है, किसी computer का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा कौन सा होता है? सीपीयू। सीपीयू का कौन सा भाग प्रोग्राम के अनुदेशों के निष्पादन का चयन, निर्वचन और मॉनिटर करता है? Control unit. सीपीयू का full form central processing unit. Next है, सिस्टम को बूट करने का क्या अभिप्राय है? ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करना, इसका मतलब होता है। नेक्स्ट है, एक निबल कितने बिटों के बराबर होता है? एक निबल 4 बिटों के बराबर होता है। नेक्स्ट, किसी computer के प्रोग्रामन में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्राय कौन सी होती है? लोगो।
नेक्स्ट है, गोद में रखे जा सकने वाले पोर्टेबल निजी कंप्यूटर क्या कहलाते हैं? नोटबुक या लैपटॉप कंप्यूटर। नेक्स्ट है, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों का काल था 1940 से लेके उन्नीस सौ चौवन तक, 1940 से लेके 1954 तक। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों के निर्माण में प्रयोग किया जाता था, किसका प्रयोग किया जाता था? निर्वात ट्यूबों का। और इंपॉर्टेंट चीज आप नोट करिए, ट्रांजिस्टर का प्रयोग द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर में, आईसी चिप का प्रयोग तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटर में, और माइक्रो प्रोसेसर अथवा इसे सूक्ष्म संधारित करके भी आए तो ये चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग किया जाता था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है लैन, एल ए एन का पूरा रूप क्या है? एल ए एन का पूरा रूप है local area network. Question number 21, जब कई कंप्यूटरों को एक छोटे से क्षेत्र में बिना टेलीफोन के तारों के परस्पर जोड़ दिया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? L A N, local area network. Next हमारा क्वेश्चन है, नेक्स्ट एक पहला कंप्यूटर माउस किसने बनाया था? विलियम इंग्लिश ने 1960 में। 23 नंबर का क्वेश्चन है, इंटरनेट के क्षेत्र में डब्ल्यू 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 का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? वर्ल्ड वाइड वेब के लिए। 24, इस तरीके से कोड़ी कोष्टक में एच आर लिखा होता है तो उसमें एच आर किसके लिए होता है? हॉरिजॉन्टल रूल के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आई सी एम पी का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? एरर रिपोर्टिंग, त्रुटि संदेश के लिए आई सी एम पी का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है कंप्यूटर में किसकी सहायता से परिकलन किया जाता है? A L U, arithmetic and logic unit. Arithmetic and logic unit गणितीय संक्रियाएं पूरी करता है और साथ में ये तुलनाएं भी करता है। ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप इसको भी नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द संसाधन में डॉक्यूमेंट के भीतर टेक्स्ट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने को क्या कहते हैं? उसे कट एवं पेस्ट कहते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसी कंप्यूटर में जोड़ने, तुलना करने और मिलाने का कार्य कहाँ होता है? सीपीयू चिप में। नेक्स्ट है, भारत का पहला कंप्यूटर कहाँ स्थापित किया गया था? भारत का पहला electronic computer H E C two M भारतीय सांख्यिकी संस्थान कलकत्ता में वर्ष 1956 में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट है, ग्रुप वेयर होता है, क्या होता है? सॉफ्टवेयर होता है। ग्रुप वेयर एक ऐसा कंप्यूटर सॉफ्टवेयर है जो लोगों को एक दूसरे से दूर होते हुए भी एक साथ सामूहिक रूप से कार्य करने का अवसर प्रदान करता है। कंप्यूटर वायरस क्या होता है? एक विशेष प्रकार का कंप्यूटर प्रोग्राम होता है। डीटीपी का पूरा रूप क्या है? Desktop publishing. सीडी तथा डीवीडी की दंतुरता इंडेंटेशन को क्या कहते हैं? गर्त। इंग्लिश में हम इसे पिट्स कहते हैं, गर्त को पिट्स कहते हैं।
नेक्स्ट है computer में द्वितीयक संग्रहण सिस्टम के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? फ्लॉपी का। द्वितीयक संग्रहण सिस्टम में डेटा और सूचनाओं को बड़ी मात्रा में संग्रहित करने के लिए फ्लॉपी का प्रयोग किया जाता है। इसे स्थायी मेमोरी के रूप में भी जाना जाता है। नोट कर लीजिएगा, जैसे फ्लॉपी, डीवीडी, चुंबकीय tape, pen drive, memory card आदि। नेक्स्ट है डाटा के प्रेषण की गति को मापने के लिए सामान्यतः प्रयुक्त एकक है बिट प्रति सेकंड। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। computer एप्लीकेशन को बनाने के लिए प्रयुक्त डीबीएमएस का पूरा रूप क्या है? डीबीएमएस का पूरा रूप है डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, computer की मुख्य स्मृति किसे कहा जाता है? R A M, RAM, random access memory इसका फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है आर ए एम, रैम का प्रयोग computer में शॉर्ट मेमोरी के लिए किया जाता है। क्यों? क्योंकि यह परिवर्तनशील होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जितने भी हंड्रेड क्वेश्चन हमने यहाँ पे रखे सभी एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है। ये SSC और UPPSC का क्वेश्चन है, थर्टी एट नंबर का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन, computer मेमोरी में डाटा किस रूप में संचित रहता है? बिट्स के रूप में। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये तो कई बार पूछा गया है। फोर्टी नंबर का क्वेश्चन है, सी भाषा है। सी एक सामान्य उपयोग में आने वाली computer प्रोग्रामिंग भाषा है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसे तीसरी पीढ़ी की भाषा भी कहते हैं, ये भी नोट कर लीजिएगा। फोर्टी वन नंबर का क्वेश्चन है, एक स्थानीय computer से सुदूर computer में डाटा प्रेषण को क्या कहा जाता है? अपलोड कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, computer के एक भाग से दूसरे भाग में सिग्नल भेजने वाले इलेक्ट्रॉनिक पथ को क्या कहते हैं? बस। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, यूएसबी संग्रह युक्ति का कौन सा प्रकार है? द्वितीयक। फोर्टी फोर नंबर का क्वेश्चन, एल्टा विस्टा है। एल्टा विस्टा याहू का वेब सर्च इंजन है। नेक्स्ट है, किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है? एरर होता है। Very important question. Forty six number question, DOS DOS का पूर्ण रूप क्या है? Disk operating system. Forty seven, वाणिज्यिक प्रयोग के लिए उपलब्ध कराया गया पहला computer था, कौन सा था? यूनिवॉक। यूनिवॉक फर्स्ट, जिसे यूनिवॉक के साधारण नाम से भी जाना जाता है, विश्व का पहला computer है जिसका उत्पादन अमेरिका में वाणिज्यिक प्रयोग के लिए किया गया था। प्रथम यूनिवॉक वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में अमेरिका के जनगणना ब्यूरो को प्रदत्त किया गया था। ये रहे इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जिसे हमने जल्दी से देखा है और आप इसे नोट कर लीजिएगा। बहुत जल्दी लगे तो वीडियो को आप पॉज करके भी देख सकते हैं। नेक्स्ट है संचार नेटवर्क, जिसका प्रयोग बड़ी संस्थाओं द्वारा प्रादेशिक, राष्ट्रीय और वैश्विक क्षेत्र में किया जाता है, कहलाता है W A N, wide area network, N E T W O R K. Next, विश्व का सबसे बड़ा नेटवर्क है इंटरनेट। इंटरनेट विश्व का सबसे बड़ा नेटवर्क है जो दुनिया भर में फैले व्यक्तिगत, सार्वजनिक, शैक्षिक, व्यापारिक तथा सरकारी नेटवर्कों के आपस में जुड़े होने से बनता है। नेक्स्ट है, ईमेल सिस्टम में कितने प्रकार के अभिग्राहक रेसिपेंट होते हैं? एक। अनपेक्षित ईमेल या जंक मेल क्या होता है? स्पैम होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 52 नंबर का क्वेश्चन हम देखते हैं, कंप्यूटर का मॉनिटर कैसा डिवाइस है? आउटपुट डिवाइस। तो फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे नोट करते चलिएगा, जहां फास्ट लगे आप वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 53 नंबर का क्वेश्चन, किसी संकर कंप्यूटर में किन विशेषताओं का समन्वय होता है? अनुरूप तथा अंकीय कंप्यूटर का। संकर कंप्यूटर, हाइब्रिड कंप्यूटर बना होता किससे? अनुरूप मतलब एनालॉग कंप्यूटर से और अंकीय मतलब डिजिटल कंप्यूटर से। क्लियर है बात? नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, विश्व का पहला कौन सा लैपटॉप कंप्यूटर बाजार में लाया गया? ये थोड़ा सा क्वेश्चन गलत लग रहा है। किसके द्वारा विश्व का पहला लैपटॉप कंप्यूटर बाजार में लाया गया? इसका सही उत्तर है इप्सन। आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा। 55 नंबर का क्वेश्चन है, कंप्यूटर में गणनाएं करने के लिए कौन सा अवयव मुख्यतः उत्तरदायी होता है? अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। इससे पहले भी हमने बताया था गणना करने और तुलना करने के लिए ALU। इंटरनेट से सूचना लेने के लिए किस अनुप्रयोग का प्रयोग किया जाता है? वेब ब्राउजर का। नेक्स्ट है, प्रथम गणना करने वाला यंत्र कौन सा था? अबेकस। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, कंप्यूटर का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? कंप्यूटर का शाब्दिक अर्थ होता है गणना करना। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है, कंप्यूटर में किस भाषा का प्रयोग किया जाता है? अथवा हम इसे इस तरीके से भी कह सकते हैं कि वर्तमान में कंप्यूटर में कौन सी नंबर प्रणाली प्रयुक्त की जाती है? बाइनरी। नेक्स्ट है, कंप्यूटर शब्द लैटिन भाषा के किस शब्द से बना हुआ है? कंप्यूटेयर। ठीक, चलिए हम कुछ शॉर्ट फॉर्म्स को देख लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट है। M S DOS 61 नंबर पे है, माइक्रोसॉफ्ट डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। वर्ष 1981 में एम एस डॉस माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित किया गया था। H T M L very important है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक, 63 पे है P C X T, personal computer extended technology, ठीक, 64 पे है रैम, आप सभी जानते हैं random access memory. WAN wide area network, LAN L A N local area network, C A D computer aided design. Next G I S geographical information system. 69 email electronic mail. B I O S basic input output system.
MAN, M A N, metro area network. जैसे एल ए एन है local area network, W A N है वाइड एरिया नेटवर्क, उसी तरीके से M A N metro area network है। नेक्स्ट है यू आर एल, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। Uniform resource locator, P D F portable document format. Next है F T P, file transfer protocol. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट शॉर्ट फॉर्म्स हैं, आप इन्हें ज़रूर तैयार कीजिएगा, एग्जाम में काफ़ी पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 75, एच टी टी पी, यहाँ पे टी है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ठीक है, 66 पे चलते हैं। वर्ल्ड वाइड वेब की खोज किसने की? वर्ल्ड वाइड वेब की खोज सर टिम बर्नर्स ली ने की। इंपॉर्टेंट है काफी। नेक्स्ट है 77 नंबर का क्वेश्चन, गूगल की खोज किसने की थी? गूगल की खोज लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन ने की थी। वेरी इंपॉर्टेंट है। और सर टिम बर्नर्स ली भी हमारे इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है विंडोज का सर्वप्रथम वर्जन क्या था? विंडोज 3.1। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। 79 का क्वेश्चन, कंप्यूटर में इंटरनेट किसकी सहायता से कार्य करता है? मॉडेम की सहायता से। क्वेश्चन नंबर 80, इंडिया के ऑनलाइन लिंक के अंत में क्या जोड़ा जाता है? Dot in. विंडो स्क्रीन के बैकग्राउंड को क्या कहते हैं? विंडो स्क्रीन के बैकग्राउंड को डेस्कटॉप कहते हैं। नेक्स्ट है कंप्यूटर के कितने प्रकार हैं? चार, micro computer, mini computer, main frame computer और सुपर कंप्यूटर। सॉफ्टवेयर के कितने प्रकार हैं? दो, सिस्टम सॉफ्टवेयर और अनुप्रयोग सॉफ्टवेयर। नेक्स्ट है डेस्कटॉप क्या है? कंप्यूटर स्क्रीन की पृष्ठ पृष्ठभूमि है। नेक्स्ट है कंप्यूटर के विकास को कितनी पीढ़ियों में बांटा गया है? पांच पीढ़ियों में बांटा गया है। इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है? Search engine. नेक्स्ट है कंप्यूटर की सुरक्षा किसके द्वारा की जाती है? एंटीवायरस के द्वारा, आप सभी जानते हैं। वेब ब्राउजर के नाम बताइए। वेब ब्राउजर के नाम है मोजिला फायरफॉक्स, इंटरनेट एक्सप्लोरर, ये सब वेब ब्राउजर हैं। 89, कंप्यूटर की कार्य करने की गति किस पर निर्भर करती है? प्रोसेसर पर। कंप्यूटर के हिंदी नाम क्या है? संगणक। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? इसका उत्तर आप सभी को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, कंप्यूटर को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है? कृत्रिम बुद्धि की संज्ञा दी गई है। नेक्स्ट है, किसी विशेष माध्यम में, सॉरी, किसी विशेष समय में डाटाबेस में डाटा को क्या कहते हैं? एक्सटेंशन कहते हैं। एसएससी का क्वेश्चन है।
ये क्वेश्चन SSC, UPPSC और UPSC के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। कैश मेमोरी किस सिद्धांत पर कार्य करती है? रेफरेंस की स्थिति सिद्धांत पर कार्य करती है। नेक्स्ट है, निरंतर सक्रिय सिस्टम प्रोग्राम प्रोसेस को क्या कहते हैं? निरंतर सक्रिय सिस्टम प्रोग्राम प्रोसेस को हम डीनम कहते हैं। नेटवर्क में WEP का क्या अर्थ है? वायर्ड इक्विवेलेंट प्राइवेसी। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट। कंप्यूटर के संदर्भ में वेटवेयर क्या होता है? मानव मस्तिष्क। नेक्स्ट है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बिट डाटा के संग्रह के लिए किस सर्किट का प्रयोग किया जाता है? फ्लिप फ्लॉप का। SSC का क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है, सीपीयू शेड्यूलर को और किस नाम से जाना जाता है? शॉर्ट टर्म शेड्यूलर के नाम से। ये SSC और UPPSC का क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, स्टेशनों के ग्रुप को फ्रेम भेजने को क्या कहते हैं? मल्टीकास्टिंग कहते हैं। तो फ्रेंड्स ये रहे काफ़ी इंपॉर्टेंट 100 क्वेश्चन, कहने को 100 है लेकिन साथ में हम और भी पॉइंट्स बताते चलें तो आपके क्वेश्चन इंक्रीज हो गए हैं, लेकिन चलिए लिखित के तौर पे हम 101 कर देते हैं। एक क्वेश्चन और आप जोड़ लीजिए, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर कौन सा है? सिद्धार्थ है। तो फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चंस एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। कैसे लगे आप मुझे लाइक और कमेंट के थ्रू बताना ना भूलिएगा, ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care, thank you.